Hello Everyone, Welcome to Vampire Auto World भारत में मारूती सुजुकी की तरफ से entry level मारूती सुजुकी Alto जो की किसी भी entry level segment car जो की बाकी कारियाते उनसे ज़्यादा popular और सबसे ज़्यादा बिकती है जब से भारत में first time launch हुई थी मारूती 800 के रूप में उससे ले करके आज जब ये Alto 800 के रूप में आती है तब तक नमबर वन के पोजिशन में हमेशा ये hatchback कटेगरी के अंदर रही है आज हमारे पास अविलेबल है Alto का VXI Plus variant और हम बात करने वाले हैं इस variant के बारे में हर एक detail feature के बारे में जो इस गाड़ी को purchase करने से पहले आपको जानना जरूरी है सबसे पहले ये गाड़ी किन लोगों के लिए बनी हुई है उस चीज के उपर बात कर लेते हैं ये गाड़ी बनी हुई है जो first time buyer है जो नए लोग है जिनको कम headache के उपर बढ़िया product और एक लंबी life वाली गाड़ी चाहिए और कम से कम खर्चे के अंदर तो उन लोगों के लिए ये best product रहता है क्योंकि इस गाड़ी का low maintenance, high fuel economy उसके अलावा गाड़ी के अंदर best sitting position और जिस price point के उपराती है वो हर चीज ये आज के दिन justify करती है आप तो इसके अंदर luxury के कुछ और features को भी add on कर दिया गया है पहले तो इसके अंदर कुछ गिने चुने features आते थे ये पहले ही मैं बता चुका हूँ VXI Plus variant है और इसके front से ही शुरुआत कर लेते हैं सबसे पहले front में, center में अगर आप बात करते हैं तो Suzuki का logo आपको देखने को मिलता है और उसके साथ ही black grill देखने को मिलते है ये था इसका front design, front से, side से और हर design element से बात करें तो sophisticated और एक जो genuine design होता है जो lifelong, लंबे समय तक सलने वाला design इस गाड़ी के अंदर provide किया गया है आज के alto और एक alto आपको 23456 वाली model अगर देखते हो तो उसके अंदर कुछ ज़्यादा changes आपको देखने को नहीं मिलते हैं वो design भी आज लोगों को उतना ही पसंद है जितना आज ये नई वाली alto पसंद है front से इस गाड़ी का जो look है उस हिसाब से ठीक ठाक है गाड़ी के अंदर लगभग 1490 mm की चोड़ाई ओफर की जाती है और अगर इसमें side molding add कर दे तो ये चोड़ाई 1515 mm हो जाती है गाड़ी के अंदर अगर लंबाई की बात करें तो इसके अंदर लगभग 3445 यानिकी 3445 mm की ओफर की जाती है और हाइट 1475 mm की हाइट गाड़ी के अंदर ओफर होती है side में गाड़ी में basic design basic feature के साथ ही आती है exterior में कोई external feature जादा इसमें नहीं है क्योंकि जिस price point के उपर इसको रखना था उसके हिसाब से इसके अंदर basic need के feature लेकिन ज़्यादा दिखावटी feature नहीं होने चाहिए थे गाड़ी के अंदर अभी भी अगर आप इसका top model खरीते हैं तो वहाँ भी आपको सिर्फ steel wheel का ये option मिलता है और वो भी black color की इसके अंदर आपको top model में इसके जो मारूती के original wheel cap है वो मिल जाते हैं प्रोफाइल की बात करें तो 145-60 आर्ट वैल इंज के tire ओफर किया जाते हैं base variant से लेकर top variant तक यही size आपको offer किया जाता है साइड में ये black lining गाड़ी की खूबसूरती को बढ़ाती है और इसको scratch वगएरा से बचाने का काम करती है अगर इसके top model तक आप बात करते हैं तो top model में भी आपको आज के दिन भी अगर बात करते हैं तो black color के ही ORVM देखने को मिलते हैं body के अंदर जो door handles है वो तो body colored है लेकिन ORVM जो है वो black colored है front और side look से गाड़ी जो है वो बहुत ही स्यांदार और अच्छे लगती है entry level लोगों के लिए जो ने लोग हैं और entry वाला जो segment है उसी साबसे गाड़ी के बात करें तो बहुत ही स्यांदर package के साथ आज ये offer होती है build quality को आप इसमें count नहीं कर सकते हैं क्योंकि जिस price point के उपर इसको रखना था वो उसके साथ बहुत सारी चीज़े compromise करनी थी और वैसे आप जानते ही है इस मारूती सुजुकी जो है इस time उतना ध्यान अब देने लेगी उस time ध्यान जादा नहीं देती थी गाड़ी के अंदर fender के उपर ही आपको turn indicator मिल जाता है front का जो है वो light के अंदर integrated है बाकि side में कुछ ऐसा और चीज़े आपको नहीं मिलते हैं इसके top variant को आप key के दवारा और ये इसके simple door जो आज से पहले आते थे वही रखे गए है प्लास्टिक के अंदर ये door है और ये कुछ ऐसी आती है अगर आवाज की बात करूँ तो कुछ ऐसी सी आवाज आपको इसको चुनने को मिलती है उपर के तरफ sun visor देखने को मिल जात है उन चीजों के बारे में बात करते हैं तो गाड़ी के अंदर जो exterior back look है वो ज्यादा attractive नहीं है कुल मिलाकर के ठीक ठाक लोगो को पसंद आने वाला ही back look है ऐसा नहीं है कि लोगो को ये पसंद नहीं आएगा इसके अंदर जो चीज़े back look के इसाब से होनी चाहिए वो सार XI Plus variant में तो आपको इवन rear view camera तक मिलता है two point के reverse parking sensors मिल जाते है और नीचे की तरफ आपको number plate कोई भी गाड़ी के अंदर skid plate वगरा offer नहीं की जाती है ये इसका exhaust system मिल जाता है अब बात कर लेते हैं lighting में तो lighting में यहाँ पर आपको इसका halogen based stop lamp ये turn indicator और नीचे की तरफ reverse parking fog lamp मिलता है ये था गाड़ी का back look यानि कि पीछे से गाड़ी आज भी sophisticated और design wise बहुत ही सुंदर लगती है अगर इस side की बात करें तो यहाँ पर आपको ये आज कल वैसे तो जो alto है उसके अंदर अब CNG का भी option मिलने लगा है लेकिन ये petrol वाला variant है तो fuel filling CNG हो चाए petrol हो वो सारी यहीं से होगी और बाकि इस side भी कोई आपको ज़्यादा change देखने को नहीं मिलता है गाड़ी का side look है वो अभी भी वैसा ही बना हुआ है और उस हिसाब से बहुत शांदार और शुंदर look के साथ ये आती है लेकिन कुछ चीजे हैं जो आपको खटक सकती है क्योंकि exterior look अब चलते हैं गाड़ी के interior look में और बात करते हैं कैसा कुछ interior अब L2 के top and variant VXI Plus के अंदर आपको देखने को मिलता है तो हमारे साथ बने रही है साथ में चैनल को subscribe कर लिजी क्योंकि subscribe ratio views के मकाबले आज भी चैनल का बहुत कम है उमीद करता हूँ अब आप चैनल को subscribe करें interior में सबसे पहले की से ही start कर लेते हैं तो इसके अंदर basically कुछ इस परकार से की offer के जाती है जिसमें एक manual और दूसरी remote के साथ है remote में सिरफ दो यह option मिलते हैं एक lock का और एक unlock का गाड़ी के अंदर simple वही जो मारूती में lock system मिलता है वही इसके अंदर भी offer किया जाता है सबसे पहले driver door से ही start कर लेते हैं तो driver door के उपर आपको कोई भी control इसके windows से related या ORVM से related नहीं मिलते हैं सिरफ silver color inside door handles मिल जाता है और यहां से आप door को close wire कर सकते हैं bottle holder भी इसके अंदर offer नहीं किया जासता है सिरफ magazine holder के रूप में लेकिन speaker grill मिल जाती है और एक अच्छा system में इसके अंदर 8 इंच का infotainment system भी मिल जाता है अंदर बैठते हैं और हर एक feature को detail में discuss करते हैं तो यह है Maruti Suzuki Alto का interior ऐसा कुछ interior आपको देखने को मिलता है इसके अंदर यहां पर आपको सिर्फ speedometer देखने को मिलता है टेकोमेटर इसके अंदर offer नहीं होता है इधर यह कोई digital screens नहीं है सिर्फ screen के रूप में जो है वो यहां पर available है और उसको toggle करने के लिए कि इको insert करता हू और ध्यान देना कि इसमें warning lights वगरा अच्छी खासी रखे गई है तो यहां पर शारी warning lights मिलती है यहां पर seat belt और airbags related lights आपको देखने को मिलती है इसका आपको पहली बता चुका हूं speedometer मिलता है टेकोमेटर गाड़ी के अंदर offer नहीं होता है अगर इसके अंदर बात करते है तो क्या क्या आपको जो features हैं वो मिलते हैं देखिए फ्यूल की मिल रही है उसको अगर toggle करते हैं तो a trip दिखा रहा है बी trip दिखा रहा है timing और total कितनी चली है ठीक है यही चीज़ें इसके अंदर मिलती है बेसिक सा है कोई ज़्यादा advanced चीज़ें offer नहीं की जाती है टिपिक की तरफ से ही wrapped आपको मिलता है इसमें exterior कुछ भी नहीं है अब center console पे आ जाते हैं तो यहाँ पे air vents के बीच में आपको hazard lamp देखने को मिलता है और नीचे की तरफ 8 inch की यह screen है यह screen जो है इसमें सारे touch based ही system है कोई भी external point वगारा button नहीं दिया गया है लेकिन कुछ access के लिए buttons है जैसे यहाँ से off कर शकते हैं plus minus volume करना mute करने का option मिलता है इस side आपको setting का option मिल जाता है music का option मिल जाता और पीछे आने का screen के बात करें तो इसके अंदर क्या कुछ आपर किया जाता है वो बात करें media phone connect वगरा का option मिल जाता है और menu को access कर लेके देख लेते हैं यह radio station है यहाँ स और इसका menu setting of one कर लेते हैं तो setting में आपको audio की setting मिल जाती है जिसमे bass balancer equalizer volume और क्या कुछ मिलता है नीचे oxygen system beep और volume attention during reverse वगरा मिल जाता है ठीक है radio से related phone से related controls लेकिन यह जब तभी काम आएंगे जब आपको phone connected होगा और यहाँ पर आपको setting सारी में बताई चुका हूं यह देने के लिए phone connected होना चीए और उसका जो speaker है वो उपर की तरफ छत में रखा गया है नीचे बात करते हैं तो AC से related सारे control से यहां मिल जाते है manual AC ही इसके अंदर offer की जाती है जिसमें यहां से आप temperature control करते हैं यहां से blower speed और यहां से air की direction यह dummy button है क्योंकि इसमें rear defogger offer नहीं आप मोटा space सामान आप रख सकते हैं dual airbag में आता है यानि कि एक airbag की बेजिंग यहां पर है और एक airbag की बेजिंग आपको steering wheel के ओपर देखने को मिलती है तो गाड़ी का जो interior है वो कुछ ऐसा सा आपको complete देखने को मिलता है यानि कि basic है को ज्यादा advance नहीं है नीचे की है उपर से black है कोई exterior नहीं है front की दो windows जो है वो power में offer की जाती है तो उसके दोनों controls यहां पर मिलते है दोर पर मैं बताई चुका हूँ दोर पर control नहीं मिलते है उसके यहां और यह इसका handbrake system है और तो कुछ इसमें है यह नहीं front में अगर passenger door की बात करते है तो passenger door के उपर भ नहीं है day and night adjustable ORVM नहीं है सिरफ यह simple सा मिलता है यहां पर इसके light मिल जाती है और उपर की तरफ जो mic बता रहा था वो mic यहां मिलता है अब इसके sun visor वगरा की बात कर लेता है कैसा sun visor गाड़ी के अंदर offer किये जाते हैं तो गाड़ी के अंदर जो basic features के sun visor है वही offer किये जा लेकिन अगर passenger का तो airbag की basing मिल जाती है और इसमें भी simple से है कोई mirror वगरा कुछ नहीं है driver को छोड़ करके बाकी सभी के लिए grab handles आपको देखने को मिल जाते हैं और पिछे वाली seat भी गाड़ी के लिए ठीक ठाक है उपर की तरफ center console में कोई light नहीं मिलती है सिरफ front में ही ए a tire value से उपर है front seat को अपने हीसाप से adjust करते हैं और चलते हैं पिछली seat पर फिर बात करते हैं कैसा क्या कुछ space आपको गाड़ी के अंदर देखने को मिलताहें यह मैंने अपने हीसाप से इस seat को adjust कर दिया है अब मैं चलता हूँ और बताता हूं कि पीछे वाली seat पर कैसा मिलत करते हैं अगर आप ड्राइवर सीट की बात करते हैं तो ड्राइवर सीट में सिरफ आगे पीछे कर सकते हैं और इसको रिकलाइन किया जा सकता है हाइट एड़ेस्ट का ओप्शन इसके अंदर नहीं मिलता है इवन टॉप वारियंट में भी यहां से आप बूट रिलीज कर शकते हैं और उसके साथ में फ्यूलिड रिलीज करने का ओप्शन दोन्नों ही मिल जाता है नीचे की तरफ इस जिगाए पर आगर आप बात करते हैं दोन्नों यह ऑपशन मिल जाते हैं और यह को मिलता है जिसमें even power windows भी औफर नहीं किया जाती है यह जो पहले वाला mechanismाथा था वही है विंडvol रोल डाउन करने के लिए उपर से विंडों लॉक करने के लिए लेकिन छाइज लोग इसमें आपको देखने को मिल जाता है और चायल लोग इवन की वाला नहीं है वो साइड लोग है पिछे वाली शीट पे बैठते हैं और बात करते हैं कैसा कुछ comfort मिलता है उससे पहले सीट में देख लीजिए कोई 60-40 का split नहीं मिलता है कुछ नहीं मिलता है लेकिन bench folding आप seat को कर सकते हैं यहां से ठीक है bench folding का option मिल जाता है बीच में थोड़ा सा hump जैसा आपको देखने को मिलता है यहां पर hump जैसा जो है वो मिलता है जिसकी वज़े से दो बंदों को बैठने में मुश्किल होती है अगर मैं अपने हिसाब से इस seat के उपर मैं बैठने की असानी रहेगी मुझे अच्छा खासा नीरोम ओफर होगा अगर मैं अंदर जैसे ही बैठता हूँ तो मुझे पैर जो है वो प्रोपर नीचे तक जा रहे है और इतना खासा स्पेस मुझे मिल रहा है ठीक है एक 6 फिट के बंदे के इसाब से अगर आगे वाली seat है और पीछे वाली seat है तो ठीक ठाक स्पेस मिलता है आपको कोई ऐसी जादा नहीं है बाकि एमिनिटी के नाम पे यहाँ पे ना तो आपको 12 वोल्ट का पावर शोकट वगरा मिलता है कुछ नहीं मिलता है simple C जो है आपको चीज़े front के अंदर ही ओफर होती है वहीं पर USB है वहीं पर 12 वोल्ट का पावर शोकट ओफर किया जाता है वहीं पर शारी चीज़ें ओफर की जाती है यह इस गाड़ी के लिए थोड़ा सा negative point हो सकता है क्योंकि पीछे वाले passenger के लिए कोई amenity ने होना एक अपने आप में negativity की बात है यह front का center console है जो आप पीछे से बैठ करके देखते हैं जिसमें screen जो है उसकी placement ठीक है कोई भी driver side tilt नहीं है तो यानि की पीछे वाले भी enjoy कर सकते हैं इसमें सिरफ आपको front door में ही speaker मिलते हैं पीछे वाले door में कोई speaker का option नहीं मिलता है ठीक है कोई bottle holder वगरा कुछ नहीं है चुका हूँ दो तरीके आपके पास एक तो है यह वाला तरीका यहां से आप बूट release कर सकते हैं और शाथ में power जो है fuel lid जो है उसको भी open कर सकते हैं और दूसरा तरीका है की की मदद से तो हम की की मदद से खौलते हैं और फिर बात करते हैं तो चलिए पीछे तो यहां से अगर आप धर आते हैं तो यहां से just simply बूट को release कर सकते हैं अपने आप यहां से release होदाती है और इसको अगर आप यहां से खौलते हैं तो इतना कुछ बूट आपको देखने को मिलता है पार्शल ट्रे वगरा मिल जाते हैं दो छोटे साइज के बैग इसमें आ अंदर ही रखे गए हैं यह मारूती शुजुकी की तरफ से genuine accessory है वो गाड़ी के अंदर offer होती है बाकी तो आपको मैं बताई चुका हूँ इसके अंदर क्या कुछ मिलता है उपर की तरफ अगर आप बात करते हैं तो गाड़ी के अंदर insulation वगरा की कोई कमी तो है नहीं ठीक को आप सिंपल लिए क्लोज कर सकते हैं और इसी परकार से यह गाड़ी आपको मिलती है तो यह था आपके लिए मारूती शुजुकी की तरफ से offer किये जाने वाली मारूती शुजुकी एल्टो के टॉप एंड वैरियंट वी एकसाई पलस का एक छोटा से रिव्यू अगर आ जो इनके लिए और मेरू से के वाली में आपके टोझाने खे वाली में आपके लिए खेदो कॉल पिए कर से का एकल दो यह वी के अवी अवी का वाली में आपके एक लिएे.